नमस्कार मेरे अजीज दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSMPG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपसे बात की थी खोज यात्रियों के बारे में, जिसमें हमने पहला नाम लि, नाम लिया था या बताया था मार्को पोलो, और दूसरे के बारे में बात की थी जिसका नाम था क्रिस्टोफर कोलंबस। तो चलिए और बचे हुए जो खोज यात्री हैं उनके बारे में बात करते हैं। अगला नाम है वास्को डी गामा का। वास्को डी गामा, इनका जन्म 1460 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1524 ईस्वी में हुई थी। वास्को डी गामा का यहाँ पर डायग्राम दिखाया गया है, इसे आप देख सकते हैं। इमेज जो है वास्को डी गामा जी की है। ये पुर्तगाली नागरिक थे। पहला तो आपको यही याद रखना है कि ये कहाँ के थे, तो पुर्तगाल के थे, जिसका जन्म साइनस नामक स्थान पर हुआ था, यानी कि पुर्तगाल में एक साइनस स्थान है, वहाँ पर हुआ था। पुर्तगाली शासक भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज करना चाहते थे और इसके लिए वास्को डी गामा को चुना गया। आपको पता है कि भारत प्राचीन समय में मसालों का सबसे बड़ा उत्पादक रहा है और निर्यातक भी रहा है। तो यूरोप के जो निवासी हैं वो समशीतोष्ण प्रदेशों में रहते हैं, जो अत्यधिक मसालों का सेवन करते हैं, तो इसके लिए वे समुद्री मार्ग की खोज करना चाहते थे भारत के लिए। इसके लिए किसको चुना गया? वास्को डी गामा को। वास्को डी गामा ने चार चार लघु जहाजी बेड़ों के साथ चौदह सौ संतानवे में भारत के लिए अपने अभियान पर रवाना हुआ। वह छियानवे दिनों तक बिना भूमि देखे लगभग सात हज़ार दो सौ किलोमीटर यानी पैंतालीस सौ मील की समुद्री यात्रा करने के पश्चात अफ्रीका के दक्षिणी पश्चिम तट पर सेंट हेलेना की खाड़ी में पहुंचा। दोस्तों, अगर आप एटलस में देखेंगे तो देख सकते हैं आप कि अफ्रीका के पश्चिमी भाग में, दक्षिण पश्चिमी भाग में सेंट हेलेना की खाड़ी कहाँ पर है। इसके बाद वह वहाँ से स्थानीय हांटेटांट निवासियों, एक जो जनजाति होती है जिसका नाम है हाटेनटाट, ठीक है, तो जो वहाँ की स्थानीय जनजाति थी हाटेनटाट, उसके साथ उसका विरोध हुआ और संघर्ष का सामना करना पड़ा, जिसके कारण वहाँ से वह आगे यात्रा पर बढ़ गया। ठीक है, यानी कि इनसे युद्ध करने के बाद या संघर्ष करने के बाद वह आगे बढ़ गया, वहाँ पर रुका नहीं।
अफ्रीका के दक्षिणी छोर यानी उत्तरमासा अंतरीप, ठीक है, तो आप ये आप याद रख सकते हैं कि अफ्रीका का जो दक्षिणी छोर है उसे हम उत्तमासा अंतरीप के नाम से भी जानते हैं। का चक्कर लगाते हुए वह जे, जेम्बा जेम्बेजी नदी की मुहाने तक पहुँच गया। वहाँ यात्री दल एक महीना तक रुका और अधिकांश लोग स्कर्वी बीमारी से पीड़ित हो गए। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि वास्को डी गामा जब अपनी यात्रा पर आ रहा था तो किस बीमारी से उसके साथ ही पीड़ित हुए थे, तो स्कर्वी नामक रोग से। ठीक है, स्कर्वी यहाँ मैं आपको बता दूँ कि जो स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से होता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। जब यह बेड़ा मोजाम्बिक के तट पर पहुँच गया तब उन्होंने अरब व्यापारियों के चार जलयान देखे जो सोना, मोती, माणिक्य, चांदी, लौंग, पीपल, अदरक आदि से भरे हुए थे। बोम्बासा, ये नाम आप याद रखेंगे, बोम्बासा से वास्को डी गामा अपने यात्री दल के साथ अरब सागर को पार करते हुए भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कालीकट बंदरगाह पहुंचा। तो ये भी दोस्तों आपसे क्वेश्चन बनता है कि वास्को डी गामा भारत के किस बंदरगाह पर आया था, तो कालीकट बंदरगाह पर, जो भारत के पश्चिमी तट पर स्थित है। ठीक है, और राज्य का नाम है केरल। आज उसका केरल नाम है, लेकिन पहले ये प्रांत हुआ करता था कालीकट प्रांत। ठीक है, तो बंदरगाह पर उतरा था। पुर्तगाल से कालीकट पहुँचने में वास्को डी गामा को कुल सात महीने का समय लगा था। 28 मई चौदह सौ अंठानवे को कालिट के, कालीकट के सम्राट जुमेरिन, इस नाम को भी याद रखेंगे कि जब वास्को डी गामा कालीकट बंदरगाह पर उतरा था 28 मई चौदह सौ अंठानवे को, तब वहाँ का सम्राट कौन सा था, तो जुमेरिन था। ये भी आप याद रखेंगे। ने वास्को डी गामा से भेंट की और उसे व्यापार के लिए आमंत्रित किया। वास्को डी गामा भारतीय गरम मसालों को लेकर स्पेन के लिए प्रस्थान कर गया। ठीक है, स्पेन के लिए प्रस्थान कर गया। वास्को डी गामा भारत के लिए समुद्री मार्ग की खोज करने वाला जो चौदह सौ अंठानवे में की थी, पूर्णतः सफल रहा। तो अग जैसे एक क्वेश्चन बनता है कि भारत की खोज किसने की थी, तो भारत की खोज नहीं की थी उसने, भारत और पुर्तगाल के मध्य समुद्री मार्ग की खोज की थी उसने। ठीक है, वास्को डी गामा ने अपनी दूसरी समुद्री यात्रा 1502 में आरंभ की और वह अपने पूर्व ज्ञात मार्ग से मोजाम्बिक और भारत पहुंचा। एक बार जब रास्ता पता चल गया तो उसी रास्ते से वो आने जाने लगे।
चौ पंद्रह सौ चौबीस में उसे एशिया में पुर्तगाली बस्तियों का सर्वोच्च अधिकारी यानी वायसराय नियुक्त किया गया। ठीक है, जब वास्को डी गामा ने समुद्री मार्ग की खोज कर ली थी तभी से यूरोपीय कंपनियों का आगमन शुरू हुआ था, तो ये भी आप याद रखेंगे। पुर्तगाली सबसे पहले आए थे और सबसे बाद में गए थे, ये भी आप याद रखेंगे। उसे वायसराय बनाया गया, किंतु उसी वर्ष 24 दिसंबर 1524 को कोचीन, वर्तमान नाम कोची है, वैसे कोचीन नाम है, उसका देहावसान यानी उसकी मृत्यु हो गई। आगे चलकर इसी समुद्री मार्ग से पुर्तगाली, फ्रांसीसी, ब्रिटेन, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों, भारत, श्रीलंका, ब्रह्मा यानी कि म्यांमार, हिंद चीन, हिंद एशिया और ऑस्ट्रेलिया में व्यापारिक बस्तियाँ बसाई। यानी कि औपनिवेशिक काल की शुरुआत दक्षिण पूर्वी एशिया क्षेत्रों में पुर्तगाल वास्को डी गामा के द्वारा खोजे गए समुद्री के मार्ग, समुद्री मार्ग के द्वारा ही ये संभव हो पाई थी। ठीक है, इस चित्र में वास्को डी गामा जी का जो यात्रा थी उसे दिखाया गया है। आप देख सकते हैं कि वह यहाँ से चला था। पहली बार वह इस मार्ग से होते हुए हो दक्षिण अफ्रीका के दक्षिणी भाग, सॉरी अफ्रीका के दक्षिणी भाग केप ऑफ गुड होप यानी कि इसे उत्तमासन द्वीप भी कहते हैं, से होता हुआ अफ्रीका के पूर्वी तट से होता हुआ वह अरब सागर को पार करके कालीकट बंदरगाह पर पहुँच गया था। ठीक है, दोबारा फिर वो जब आया तो पहले वाला मार्ग ये वाला था। ठीक है, दूसरा मार्ग उसने बिल्कुल पास वाला रास्ता अपनाया और अंततः वह पुनः भारत में पहुँच गया था। ठीक है, तो यहीं से शुरुआत हो जाती है यूरोपीय यानी कि अंग्रेज़ों के आगमन की। भारत में अंग्रेज़ इसी रास्ते से होकर के आए थे। ठीक है, आ, इस चित्र के माध्यम से भी उनके यात्रा को दिखाया गया है। वो पुर्तगाल से चले थे, ठीक है, और इस यात्रा से होते हुए वह भारत पर कालीकट बंदरगाह पहुँचे थे। ठीक है, तो यह भी आप याद रखेंगे। एक दो बार आप इसे देखेंगे तो आसानी से चीज़ें याद हो जाएंगी। इसीलिए दोस्तों जो ज्योग्राफी में मैपिंग सबसे ही इम्पोर्टेंट होती है, अगर आपको स्थानों का नॉलेज है तो ये चीज़ें आसानी से याद होती चली जाती हैं। आगे देखते हैं, इसके बाद अगला नाम जो आता है वो आता है फर्डिनेंड मैगलन का। वास्को डी गामा के बाद, या कह सकते हैं मार्को पोलो, फिर इसके बाद क्रिस्टोफर कोलंबस, इसके बाद वास्को डी गामा और अब हैं फर्डिनेंड मैगलन। इनका जन्म 1480 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1521 में हुई। इस इमेज में, इस चित्र में मैगलन को दिखाया गया है।
ये भी पुर्तगाल के थे। पुर्तगाल में सबरोशा नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था, ठीक है। वह पूर्वी द्वीप समूह में पुर्तगाली सेना में एक सैनिक था। तो ये आप याद रखेंगे, पूर्वी द्वीप समूह में एक सैनिक था जिसने पुर्तगाल द्वारा मलक्का विजय में भाग लिया था। 1514 में उसने पुर्तगाल छोड़कर स्पेन की नागरिकता स्वीकार कर ली। ये आपको पता है कि पुर्तगाल और स्पेन लगे हुए देश हैं साथ साथ, तो उसने पुर्तगाल की नागरिकता छोड़ दी और स्पेन की नागरिकता स्वीकार कर ली। कब? 1524 में। मैगलन ने राजकीय सहायता से 230 नाविकों नाविकों के दल के साथ पूर्वी द्वीप समूह के लिए पश्चिम की ओर से समुद्री मार्ग की खोज करने के उद्देश्य से 20 सितंबर 1519 को स्पेन के सेविले बंदरगाह से प्रस्थान किया। तो इस बंदरगाह को आप, बंदरगाह का नाम याद रखेंगे। मैगलेन कहाँ से चला था? स्पेन के बंदरगाह सेविले बंदरगाह से चला था। कब? 20 सितंबर 1519 को, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। ब्राज़ील के पूर्वी तट से दक्षिण की ओर आगे बढ़ते हुए वह हुए यह चालक दल अक्टूबर 1520 को दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी छोर पर स्थित जल संधि से होकर प्रशांत महासागर में प्रवेश किया उसने। जल संधि आपको बताया गया है कि जैसे ये एक जल का बड़ा भाग है, दूसरा जल का ये बड़ा भाग है, तो इन दोनों को जो जोड़ने वाला सकरा मार्ग होता है दो बड़े जले भागों को, उसे जल संधि कहते हैं, ठीक है। तो तो दक्षिण अमेरिका की जो दक्षिणी जल संधि थी वहाँ से होकर वह प्रशांत महासागर में प्रवेश कर गया। तो इसी के नाम पर इस जल संधि को मैगलन जल संधि नाम दिया गया। प्रशांत महासागर में मैगलन का चालक दल 110 दिनों तक बिना किसी तूफानी प्रतिरोध के लगातार यात्रा करता रहा, किंतु अभी एशिया तक नहीं पहुंच पाया था। यानी कि 110 दिन चलने के बाद, सागर में चलने के बाद वो अभी तक भी भूमि तक नहीं पहुंच पाया। खाद्य सामग्री का खाद्य सामग्री समाप्त हो गई, हो चुकी होने के कारण वे लोग भूख से बेहाल होने लगे। इस डायग्राम, इस चित्र के माध्यम से आपको मैगलन जल संधि दिखाने की कोशिश की गई है, ठीक है। ये है आपकी मैगलन जल संधि। यहाँ से होकर के मैगलेन प्रशांत महासागर में प्रवेश कर गया था, क्योंकि ये आपका अटलांटिक महासागर है, ये आपका प्रशांत महासागर है, तो इसे आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद उसी बीच स्कर्वी बीमारी फैलने से यात्री दल के 19 लोगों की मृत्यु हो गई और अनेक कमज़ोर और काम करने में असमर्थ हो गए। मैगलेन का यात्री दल एक द्वीप समूह पर पहुंचा, जिसे स्पेन के सम्राट फिलिप के नाम पर फिलीपींस रखा गया, ठीक है। तो अब आप जान सकते हैं कि फिलीपींस जो आपका देश है दक्षिण पूर्व एशिया में, उसका नामकरण किसने किया था? मैगलन ने किया था। कहाँ के सम्राट के नाम पर? तो स्पेन के सम्राट फिलिप के नाम पर फिलीपींस रखा गया। मैगलन ने वहाँ के स्थानीय शासक को मित्र बना लिया और उसे ईसाई धर्म की दीक्षा दी। एक अन्य स्थानीय शासक यानी फिलीपींस में जी जो एक अन्य स्थानीय शासक था ने पुर्तगालियों को भगाने के लिए आक्रमण कर दिया, जिसमें मैगलन घायल हो गया और अंततः 17 अप्रैल 1521 को उसकी मृत्यु हो गई। चालक दल के 115 लोग विक्टोरिया और ट्रिनिडाड ट्रिनिडाड नामक जलयानों पर सवार होकर स्पेन के लिए प्रस्थान किए और मसालों के द्वीपीय यानी हिंद से ही को मसालों का द्वीप कहते थे उस समय से पश्चिम की ओर बढ़ते हुए उत्तमासा अंतरीप, ये आपको पता है उत्तमासा अंतरीप क्या है, अफ्रीका का दक्षिणी भाग है, पहुँचे और जहाँ से वे उत्तर की ओर बढ़ते हुए सितंबर 1522 को सेविले इस यानी स्पेन का जो बंदरगाह है सेविले वापस पहुँच गए। यानी उन्होंने यात्रा भी इसी बंदरगाह से प्रारंभ की थी स्पेन की सेविले, और पुनः उसी में पहुँच गए। ठीक है, इस प्रकार मैगलन के चालक दल द्वारा पृथ्वी की एक परिक्रमा पूरी कर ली गई। अतः ये क्वेश्चन आपसे बनता है दोस्तों कि अतः वह प्रथम व्यक्ति था, यानी कि जो मैगलन था प्रथम व्यक्ति था जिसने संपूर्ण संसार का चक्कर लगाया था। तो पूरे विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? था फर्डिनेंड मैगलन ही था। इस चित्र के माध्यम से आपको मैगलन के द्वारा किए गए यात्रा को दिखाया गया है। यहाँ पर आपका स्पेन देश है जहाँ पर सिविल सिविले एक बंदरगाह है। वह पश्चिम की ओर गया था, यानी अटलांटिक महासागर की ओर गया और ब्राज़ील के पूर्वी तट से होते हुए वह मैगलन जल संधि से प्रशांत महासागर में प्रवेश कर गया। ठीक है, प्रशांत महासागर में प्रवेश करने के बाद 110 दिन वह प्रशांत महासागर में चला और वह एक द्वीप पर पहुंचा जिसका जिसको उसने स्पेन के सम्राट फिलिप के नाम पर फिलीपींस रखा। ये फिलीपींस द्वीप समूह है आपका। इसके बाद वह दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों से होता हुआ हिंद महासागर में प्रवेश किया उसने और अफ्रीका के दक्षिणी भाग अफ्रीका के दक्षिणी भाग उत्तमासा अंतरीप से होते हुए वह उत्तर की ओर बढ़ा और पुनः वह सिविले बंदरगाह स्पेन पर पहुंच गया। ठीक है दोस्तों, तो ये उसका यात्रा थी। तो अभी आपको बताया कि मैगलन प्रथम व्यक्ति था जिसने पूरे संसार का चक्कर लगाया था। ठीक है, इसके बाद कुछ अन्य खोज यात्री भी हैं जिन्हें भी आप देख लीजिए। कुछ अन्य खोज यात्री जैसे जॉन कैबोट।
जॉन कैबेट, यहाँ पर उनका चित्र दिखाया गया है, ये जॉन कैबेट थे। ये अंग्रेज खोज यात्री जॉन कैबेट ने चौदह सौ संतानवे में न्यू फाउंडलैंड यानी उत्तरी अमेरिका के रॉस अंतरीप तक समुद्री यात्रा की थी। ठीक है, इसके बाद है अमेरिगो वेस्पुक्की, तो ये भी आप याद रखेंगे। आ, इनका चित्र है अमेरिगो वेस्पुक्की का। ये पुर्तगाली खोज यात्री अमेरिगो वेस्पुक्की ने 1500 में अटलांटिक महासागर को पार करते हुए अंटार्कटिका महासागर के निकट स्थित दक्षिणी जॉर्जिया की खोज की थी और वहां अपना झंडा लहराया था। इसे इस खोज अभियान में वह पुर्तगाल से दक्षिण की ओर बढ़ता हुआ दक्षिण अमेरिका के ब्राज़ील तट पर पहुंचा और वहां से दक्षिण अमेरिका के पूर्वी तट से होता हुआ प्लेट नदी के एस्चुरी यानी ज्वार नद तक की यात्रा की और एक विशाल महाद्वीपी की मुख्य भूमि पर पैर रखने वाला प्रथम यूरोपीय व्यापारी बना। दोस्तों, आपको याद ये रखना है कि कोलंबस पश्चिम की ओर गया जरूर था, अमेरिका की खोज की थी, लेकिन अमेरिका में उसने पैर नहीं रखा था, यानी अमेरिका का जो मुख्य भूमि उस पर पैर नहीं रखा था। जबकि जो आपका अमेरिगो वेस्पुक्की था, प्रथम यूरोपीय बना जिसने मुख्य महाद्वीप महाभूमि पर पैर रखा था। इसलिए अमेरिकी वेस्पुक्की के नाम पर नई दुनिया यानी न्यू वर्ल्ड का नाम अमेरिका रखा गया। यानी अमेरिका का नाम किस व्यक्ति के नाम पर पड़ा है, तो अमेरिगो वेस्पुक्की के नाम पर ही पड़ा है। क्यों? क्योंकि वो प्रथम यूरोपीय यात्री था जिसने मुख्य भूमि पर पैर रखा था। ठीक है, अमेरिकी वेस्पुक्की के द्वारा या जो यात्रा है जो की गई है उसका चित्र दिखाया गया है यहाँ पर। वह पुर्तगाल से चला था, अटलांटिक महासागर को पार करते हुए वह दक्षिण अमेरिका के पूर्वी तट पर पहुंचा। ठीक है, और यहाँ पर उसने पैर रखे अपने। ठीक है, इस चित्र के माध्यम से उसका चित्र ही दिखाया गया है। ठीक है, इसके बाद है अगला नाम है फ्रांसिस ड्रेक। इस चित्र में फ्रांसिस ड्रेक को भी दिखाया गया है। ये भी अंग्रेज खोज यात्री फ्रांसिस ड्रेक ने समुद्री मार्ग से 1572 में संपूर्ण पृथ्वी का एक चक्कर लगाया था। पहले चक्कर किसने लगाया था? मैगलन ने लगाया था। इसके बाद फ्रांसिस ड्रेक ने भी 1572 में चक्कर लगाया। उसकी यात्रा से अटलांटिक, प्रशांत और हिंद महासागर के आर पार यात्राओं के लिए अन्य नाविक भी प्रोत्साहित हुए। यानी कि जब उन्होंने फ्रांसिस ड्रेस ड्रेक को देखा कि ये तो प्रशांत और अटलांटिक और हिंद महासागर के चक्कर लगा सकते हैं, तो सभी यात्री प्रोत्साहित हुए। इसके बाद अगला नाम है हडसन का। इस चित्र में हडसन जी को दिखाया गया है।
इनको भी देख लेते हैं, इन्होंने क्या काम किया है। हडसन नामक यूरोपीय अन्वेषक यानी कि खोजकर्ता ने 1608 में उत्तरी अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग की खोज की थी। ठीक है, यानी उत्तरी अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग के, उत्तर पूर्वी का मतलब जैसे ये आपका अमेरिका है पूरा उत्तरी अमेरिका, तो इस वाले भाग की खोज की थी उसने। ठीक है, खोज की जिसके नाम पर ही हडसन की खाड़ी का नामकरण किया गया। तो हडसन की खाड़ी आप देख लीजिएगा, उत्तर अमेरिका के उत्तर पूर्वी भाग में है। इसके बाद अगला नाम है तस्मान महोदय का। ये तस्मान महोदय थे जिनका चित्र दिखाया गया है यहाँ पर। ये डच यात्री थे। तस्मान ने सोलह सौ उनचास में जावा यानी पूर्वी द्वीप समूह से चलकर ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण में स्थित तस्मानिया, यहाँ पे तस्मानिया नहीं होगा, तस्मानिया होगा, ठीक है, तस्मानिया, तस्मानिया द्वीप की खोज की थी। जबकि हमने बताया था कि एक बार अभी बात आया था कि ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की थी, कैप्टन कुक ने की थी। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण में जो स्थित देश है तस्मानिया, उसकी खोज किसने की थी, तो तस्मान ने की थी। यानी कि उन्हीं के नाम पर इस द्वीप का तस्मानिया रखा गया। उसने वहाँ से न्यू न्यूजीलैंड तक की यात्रा की और न्यूजीलैंड से जावा वापस चला गया। इसके बाद अगला नाम है कैप्टन जेम्स कुक। ठीक है, इस चित्र में उनको दिखाया गया है कैप्टन कुक को। जेम्स कुक का जन्म 1728 में यॉर्कशायर ब्रिटेन के मार्टन नगर में हुआ था। ठीक है, यॉर्कशायर ब्रिटेन के मार्टन नगर में हुआ था। वह 1755 में ब्रिटिश सेना में भर्ती हो गया और आठ वर्षों यानी पंद्रह सत्रह सौ उनसठ से सत्रह सौ सड़सठ तक कनाडा के पूर्वी तटों का सर्वेक्षण किया उसने। प्रथम उसने तीन यात्राएँ की थी। ठीक है, जो कैप्टन कुक थे तीन यात्राएँ की। प्रथम यात्रा उनकी सत्रह सौ अड़सठ से इकहत्तर के दौरान वह समुद्री बेड़ा के साथ इंग्लैंड से चलकर दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी छोर होकर न्यूजीलैंड पहुंचा और वहां से ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट से होता हुआ जावा और वहां से उत्तमासा अंतरीप होते हुए पुनः लंदन लौट गया। यानी एक चक्कर इसने भी पूरा लगा लिया। दूसरी यात्रा सत्रह सौ बहत्तर से पचहत्तर में उसने की और अंटार्कटिका महाद्वीप के तटों का चक्कर लगाया। ठीक है, इसके बाद तीसरी यात्रा उसकी सत्रह सौ छिहत्तर में से अस्सी में हुई। वह उत्तमासा अंतरीप जो कि अफ्रीका का दक्षिणी बिंदु है से होकर न्यूजीलैंड गया और वहाँ से उत्तरी प्रशांत महासागर के द्वीपों यानी हवाई द्वीप की खोज की और उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट की विस्तृत खोज यात्रा खोज किया। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कैप्टन कुक ने कितनी यात्राएं की हैं।
आ, कैप्टन कुक के द्वारा किए गए यात्रा का यहाँ पे चित्र दिखाया गया है आपको। प्रथम यात्रा दिखाई गई है, ठीक है। इसके बाद दूसरी यात्रा दिखाई गई है, तीसरी यात्रा दिखाई गई है, तो इसे आप देख सकते हैं आराम से, ठीक है। तो इसे आप एक बार एक देख लीजिएगा। इसके बाद हम देख लेते हैं कि पुनर्जागरण काल में कुछ आविष्कार भी हुए हैं, यानी इन्वेंशन ऑफ Renaissance period, और क्या-क्या हुआ है इसी एज में। तो पुनर्जागरण काल में मुद्रण कला यानी प्रिंटिंग, खगोलीय सिद्धांतों, गणित, सर्वेक्षण विधि, दूरबीन, गुरुत्वाकर्षण नियम आदि के आविष्कार हुए, जिनके प्रयोग से भूगोल के विकास को नई दिशा मिल गई। सबसे पहले नाम आता है, नाम आता है आपका निकोलस कॉपरनिकस का। इस चित्र में उनके चित्र को दिखाया गया है, निकोलस कॉपरनिकस को। देख लेते हैं उनके काम को। 1543 में सौर मंडल संबंधी अपने सूर्य केंद्रित सिद्धांत यानी हीलियोसेंट्रिक कंसेप्ट का प्रतिपादन किया। इस सिद्धांत, इस, उन्होंने सिद्धा, इस, यह सिद्ध कर दिया कि पृथ्वी सहित सभी ग्रह सूर्य का चक्कर लगाते हैं और सूर्य की स्थिति केंद्रीय है, ना कि पृथ्वी की है। ठीक है दोस्तों, यहाँ हम एक बार फिर डिफाइन करके बता दें आपको कि जो पृथ्वी केंद्रित सिद्धांत था यानी भू केंद्रित सिद्धांत, वह मानता था कि पृथ्वी केंद्र में है और सभी आकाशीय पिंड उसका चक्कर लगाते हैं। जबकि सूर्य केंद्रित सिद्धांत जो कि कोपरनिकस ने दिया था, वह बताते हैं कि सूर्य केंद्र में है और सभी ग्रह सूर्य का चक्कर लगाते हैं। तो ये आप डिफरेंस याद रखेंगे। इसके बाद अगला नाम है केपलर महोदय का। ठीक है, 1614 में इन्होंने दिया था अपना सिद्धांत। केपलर का चित्र यहाँ पर दिखाया गया है। इन्होंने यह सिद्ध कर दिया कि ग्रहों का भ्रमण पथ अंडाकार या दीर्घवृत्तीय है। ठीक है, अंडाकार है या दीर्घवृत्तीय, यानी इस प्रकार का है, ना कि गोलाकार है। यानी इस प्रकार नहीं चक, जो सभी ग्रह हैं वो गोलाकार चक्कर नहीं लगाते। ठीक है, अंडाकार या दीर्घवृत्ति यानी इलिप्टिकल शेप में चक्कर लगाते हैं। तो आपसे पूछा जाता है अगर कि ग्रहों की खोज किसने की थी, तो केपलर ने की थी। वस्तुतः वह उन्होंने ग्रहों की गति से संबंधित नियम दिए थे अपने। भू सर्वेक्षण के लिए प्रयुक्त होने वाले समपटल प्लेन टेबल नामक यंत्र का आविष्कार 1590 में हुआ था। जो आज जो आप प्लेन टेबल सर्वे, सर्वे करते हैं उसका आविष्कार 1590 में हुआ। 1609 में गैलीलियो ने, गैलीलियो महोदय, ये चित्र उनका दिखाया गया है गैलीलियो जी का।
सोलह सौ नौ में उन्होंने दूरबीन का आविष्कार किया, यानी टेलीस्कोप का आविष्कार किया, जो सर्वेक्षण कार्य में बहुत उपयोगी सिद्ध हुआ। टेलीस्कोप आप दूरबीन आप पता आपको पता है कि अगर हमें दूर की चीज़ देखनी होती है तो हम किसका प्रयोग करते हैं? दूरबीन का ही प्रयोग करते हैं, जिसका आविष्कार गैलीलियो ने ही किया था। इसके बाद अगला काम हुआ गुरुत्वाकर्षण नियम, यानी law of gravitation. Sir Isaac Newton ने सोलह सौ सत्तासी में प्रिंसिपिया पुस्तक प्रिंसिपिया पुस्तक सोलह सौ सत्तासी में किसने? आइजैक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण नियम का प्रतिपादन किया। यह आइजैक न्यूटन का चित्र दिखाया गया है। और उन्होंने सिद्ध कर दिया कि पृथ्वी तथा अन्य आकाशीय पिंडों में गुरुत्वाकर्षण शक्ति पाई जाती है, यानी पृथ्वी में भी गुरुत्वाकर्षण शक्ति है, साथ साथ अन्य आकाशीय पिंडों में भी है, और सभी आकाशीय पिंड पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण से ब्रह्मांड में टिके हुए हैं। यानी कि आप जो अगर जब आसमान साफ हो और अगर आप तारों को देखते हैं तो सभी में गुरुत्वाकर्षण बल है और उसी गुरुत्वाकर्षण बल के कारण वे ब्रह्मांड में टिके हुए हैं। ठीक है। और उन्होंने ये भी सिद्ध किया कि सौरमंडल के सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा करते हैं। इसके बाद पुनर्जागरण काल के कुछ प्रमुख भूगोलवेत्ता हैं, उन्हें भी हम देख लेते हैं। ज्योग्राफर्स ऑफ Renaissance period, पहला नाम है पीटर एपियन का। इस चित्र में पीटर एपियन को दिखाया गया है। देख लेते हैं उन्होंने क्या-क्या काम किए हैं। उनका जन्म पहले चौदह सौ पाँच में हुआ था, उनकी मृत्यु पंद्रह सौ बावन में हुई। वह एक मानचित्रकार थे जिन्होंने 1530 में निर्मित अपने मानचित्र में पृथ्वी को पान के पत्ते की आकृति में तथा हृदयाकार यानी हार्ट शेप में दिखाया था। इस मानचित्र में अक्षांश और देशांतर रेखाओं को वक्राकार दिखाया गया। इस पर एक ही गोलार्ध प्रदर्शित किया गया था। यानी पीटर एपियन ने जो मानचित्र, जो चित्र बनाया था या मानचित्र बनाया था, उसमें एक ही गोलार्ध को दिखाया गया था। इसके बाद है अगला नाम गर्हार्ड मर्केटर का। देख लेते हैं इन्होंने क्या काम किया। मर्केटर सोलहवीं शताब्दी के महान मानचित्रकार थे। उसने 1538 में उत्तरी और दक्षिणी दोनों गोलार्धों के लिए अलग-अलग मानचित्र बनाकर संपूर्ण पृथ्वी का मानचित्र तैयार किया था। ठीक है। मर्केटर को वास्तविक ख्याति उसके द्वारा पंद्रह सौ उनहत्तर में शुद्ध आकृति वाले बेलनाकार प्रक्षेप से हुई। उसी के नाम पर यह प्रक्षेप मर्केटर प्रक्षेप के नाम से जाना जाता है। यानी मर्केटर प्रक्षेप का आविष्कार किसने किया? मर्केटर महोदय ने। कब? पंद्रह सौ उनहत्तर में। और इसी प्रक्षेप को, चूंकि इसमें जो आकृति होती है वो शुद्ध होती है, इसलिए इसे शुद्ध आकृति वाला बेलनाकार प्रक्षेप कहते हैं। इस पर संपूर्ण पृथ्वी के मानचित्र को समानांतर सीधी खींची नई गई अक्षांश और देशांतर रेखाओं के जाल द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। यानी जो मर्केटर प्रक्षेप होता है कुछ इस प्रकार से होता है।
ठीक है, ये मर्केटर प्रक्षेप ऐसा होता है। यहाँ पर मर्केटर जी का चित्र को दिखाया गया है, ठीक है, इसे भी आप देख सकते हैं। शुद्ध दिशा प्रक्षेप यानी ट्रू बियरिंग प्रोजेक्शन होने के कारण यह जलयान चालकों या नाविकों के लिए विशेष उपयोगी है। ये भी आप याद रखेंगे कि मर्केटर प्रक्षेप जो होता है वो किन के लिए उपयोगी है, तो जलयान चालकों या नाविकों के लिए उपयोगी होता है। इसके बाद अगला नाम है सेबेस्टियन मुस्टर। इस चित्र में सेबेस्टियन मुस्टर को दिखाया गया है। ये जर्मनी के थे। जर्मनी के विद्वान विद्वान सेबेस्टियन मुस्टर का जन्म चौदह सौ नवासी में हुआ और इनकी मृत्यु पंद्रह सौ बावन में हुई। पुनर्जागरण काल के विश्व भूगोल के प्रथम लेखक थे, यानी कि पुनर्जागरण काल के समय विश्व भूगोल का प्रथम लेखक कौन था, तो सेबेस्टियन मुस्टर ही थे। इन्होंने 120 सहयोगी लेखकों के योगदान से खंडों में एक पुस्तक प्रकाशित की 1544 में, जिसका नाम उन्होंने विश्व भूगोल यानी कॉस्मोग्राफी यूनिवर्सल था। पुस्तक के सभी खंडों का प्रकाशन लगभग 18 वर्षों में संपन्न हुआ था। पुस्तक के प्रथम खंड में समकालीन विश्व भूगोल का संक्षिप्त परिचय और शेष पांच खंडों में विश्व के विभिन्न प्रदेशों का विस्तृत भौगोलिक वर्णन किया गया। यह पुस्तक कई शताब्दियों तक महत्वपूर्ण संदर्भ ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित रही थी। ठीक है दोस्तों,
अगला नाम आता है फिलिप क्लूवेरियस का। इनका चित्र दिखाया गया है, इसे भी आप देख सकते हैं। ठीक है, देख लेते हैं कि इन्होंने क्या काम किया है। पहली बात तो ये जर्मनी के थे। ठीक है, जर्मनी लेखक क्लूवेरियस युवावस्था में 12 वर्षों तक यानी 1601 से लेकर के 1613 तक जर्मनी के बाहर भ्रमण और सैनिक अभियान में लगा रहा। उसने पश्चिमी यूरोपीय देशों तथा पश्चिमी द्वीप समूह की यात्रा की थी। ठीक है, पश्चिमी यूरोप देश और पश्चिमी द्वीप समूह की यात्रा की थी। वह 1615 से 1622 तक, यानी कि 1622 में तो उसकी मृत्यु हुई थी, तब तक भूगोल संबंधी लेखन कार्य करता रहा। क्लूवेरियस ने विश्व भूगोल का परिचय यानी an introduction to universal geography नामक ग्रंथ लैटिन भाषा में लिखा था। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे कि विश्व भूगोल का परिचय यानी an introduction to universal geography किसने लिखी, तो क्लूवेरियस ने लिखी थी, जो कि छह खंडों में 1616 से 1624 तक प्रकाशित हुई थी।
इसके बाद अगला नाम है नैनियल कारपेंटर का। ऑक्सफोर्ड में ये कार्यरत थे। ब्रिटिश भूगोलवेत्ता यानी कि ऑक्सफोर्ड जो एक यूनिवर्सिटी है वो ब्रिटिश ब्रिटेन में है, वहाँ के ये भूगोलवेत्ता थे। नैथियन कारपेंटर द्वारा लिखित अंग्रेजी भाषा में विश्व भूगोल यानी यूनिवर्सल ज्योग्राफी पर प्रथम पुस्तक 1625 में प्रकाशित हुई थी। इसके बाद अगला नाम आता है जो सबसे प्रमुख है और इसे आपको याद रखना है, यहाँ से आपके बहुत प्रश्न आते हैं, बर्नहार्ड वारेनियस। इनका जन्म 1622 में हुआ और इनकी मृत्यु 1650 में हुई, यानी कि केवल ये 38 वर्ष तक ही जीवित रहे थे। सॉरी, अड़तीस नहीं, अट्ठाईस वर्ष तक ही जीवित रहे थे। का जन्म हेमबर्ग के समीप एल्ब नदी के तट पर स्थित हिजेगर नगर में हुआ था, ठीक है, यानी कि जर्मनी में हुआ था। उन्होंने हेमबर्ग विश्वविद्यालय से दर्शनशास्त्र, भौतिकी, गणित, जीव विज्ञान में शिक्षा प्राप्त की थी। बर्नहार्ड वारेनियस जी के चित्र दिखाया गया है यहाँ पर, जिसे आप देख सकते हैं। इसके परिणामस्वरूप वारेनियस ने 1644 में जापान और श्याम का भूगोल, भौगोलिक वर्णन यानी डिस्क्रिप्शन रीजनल रेगनी जापानी श्याम, ये थोड़ी इंग्लिश अंग्रेज जो जर्मन भाषा का वर्ड है, ठीक है, तो आप हिंदी में याद रखेंगे, जापान और श्याम का भूगोल नामक पुस्तक प्रकाशित की। वारेनियस की दूसरी पुस्तक का नाम था सामान्य भूगोल यानी जियोग्राफिका जनरल्स, जो कि 1650 में प्रकाशित हुई थी। दोस्तों इस पुस्तक का नाम आप याद रखेंगे, ये आपसे बहुत पूछी जाती है। ज्योग्राफिया जनरल्स यानी सामान्य भूगोल किसकी है, तो वारेनियस की है। वारेनियस प्रथम भूगोलवेत्ता था जिसने भौतिक भूगोल और मानव भूगोल के मौलिक अंतरों पर विचार किया था, ये भी आप याद रखेंगे। उसने भूगोल को दो वर्गों में विभाजित किया, क्रमबद्ध भूगोल यानी सिस्टमैटिक ज्योग्राफी और विशिष्ट या प्रादेशिक भूगोल यानी स्पेशल और रीजनल ज्योग्राफी। देखो दोस्तों, द्वैतवाद का एक वीडियो हमने बनाया था, उसमें हमने क्रमबद्ध भूगोल और विशिष्ट भूगोल के बारे में बताया था आपको, या क्रमबद्ध उपागम या प्रादेशिक उपागम के बारे में बताया था, जिसमें हमने आपसे बताया था कि क्रमबद्ध भूगोल में संपूर्ण पृथ्वी को एक इकाई मानकर अध्ययन किया जाता है, जबकि प्रादेशिक भूगोल में संपूर्ण पृथ्वी को कई भागों में बांटकर यानी कई प्रदेशों में बांटकर उसका भौगोलिक अध्ययन किया जाता है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। इस प्रकार वारेनियस प्रथम भूगोलवेत्ता था जिसने क्रमबद्ध भूगोल और प्रादेशिक भूगोल के द्वैतवाद यानी डिक्टोनेमी की नींव रखी थी। इसलिए इन्हें द्वैतवाद का पिता यानी कि फादर ऑफ, यहाँ पे फादर होगा, फादर ऑफ डिक्टोनिमी के नाम से भी जाना जाता है। ये भी क्वेश्चन आप याद रखेंगे कि द्वैतवाद की नींव किसने डाली थी, तो वारेनियस ने ही डाली थी, इसीलिए इन्हें द्वैतवाद का पिता भी कहा जाता है। इन्होंने द्वैतवाद के अंतर्गत भूगोल को कई भागों में बांटा, जैसे सामान्य और विशिष्ट भूगोल, भौतिक और मानव भूगोल, क्रमबद्ध और प्रादेशिक भूगोल। ठीक है, इन्हें क्रमबद्ध भूगोल का जनक भी माना जाता है। ये भी आप याद रखेंगे कि क्रमबद्ध भूगोल का जनक कौन था, तो वारेनियस ही था। इनकी एक पुस्तक और पूछी जाती है, एक complete system of general geography. इस पुस्तक का नाम भी आप याद रखेंगे। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और ये एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन भी हैं, एक complete system of general geography. उनके अनुसार सामान्य भूगोल में विषय के सिद्धांतों तथा नियमों की और प्रादेशिक भूगोल में विभिन्न प्रदेशों के विशिष्ट स्वरूपों का वर्णन किया जाता है। वारेनियस ने सामान्य भूगोल को निम्नलिखित तीन भागों में विभाजित किया। निरपेक्ष भाग यानी एब्सोल्यूट पार्ट, ये पार्थिव भाग था है जिसमें पृथ्वी के आकार, आकृति, महाद्वीपों, महासागरों और वायुमंडल का वर्णन सम्मिलित है। सापेक्षिक भाग यानी रिलेटिव पार्ट, ये ग्रहीय भाग है जिसके अंतर्गत पृथ्वी का अन्य आकाशीय पिंडों यानी ग्रहों तथा सूर्य से संबंध और विश्व जलवायु पर उसके प्रभाव की व्याख्या की जाती है। ठीक है, तो ये सापेक्षिक भाग था। इसके बाद तुलनात्मक भाग था उसका, इसमें पृथ्वी का सामान्य वर्णन, भूतल पर स्थानों की सापेक्षिक स्थिति और नौ संचालन के सिद्धांतों का वर्णन सम्मिलित किया जाता है। ये सेंटेंस भी दोस्तों आपसे पूछा जाता है, इसे भी आप याद रखेंगे। वारेनियस प्रथम भूगोलवेत्ता था जिसने बताया कि पृथ्वी पर अधिकतम तापमान भूमध्य रेखीय पेटी में नहीं बल्कि आयन रेखाओं यानी कर्क और मकर रेखाओं के समीप स्थित स्थित मरुस्थलीय भागों में पाया जाता है। और ये आज भी सत्य है कि जो सबसे ज़्यादा तापमान है वह भूमध्य रेखा पर नहीं है। ठीक है, अगर हम पृथ्वी का एक चित्र बनाए ऐसे, तो भूमध्य रेखा के जो आसपास का क्षेत्र है यहाँ पर सबसे ज़्यादा तापमान नहीं है, सबसे ज़्यादा कर्क और मकर वृत्तों पर पाए जाने वाले यानी आयन वृत्तों पर पाए जाने वाले मरुस्थलीय प्रदेशों में सबसे अधिक तापमान पाया जाता है, यानी इन भागों में सबसे ज़्यादा तापमान पाया जाता है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से आपका पुनर्जागरण काल और प्रमुख खोज यात्री कंप्लीट होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम नए टॉपिक को लेकर आएंगे तो उस पर भी बात करेंगे, जो बचे हुए आपके अलग-अलग देशों के भूगोलवेत्ता हैं उन पर भी बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।